तो आज इस वीडियो में आपको कराएंगे वाक्थू के बारे में जो ये modern house है तो जो आपी देख पा रहे होंगे ये racks है जो racks मनाए गई है ये वास बेसिन के जो नीचे racks मनाए गई है अभी इसमें plumbing का काम बाकी है और वास बेसन का भी काम इसमें बाकी है तो ये मैं toilet का करा रहा हूं तो ये पूरा tiles लगाए गई है जिसमें tiles spacing के भी लिए भी गई है इसमें सभी जो tiles है ceramic style यूज की गई है और finishing के साथ में तो ये doors हैं ये wooden का doors हैं जो काम ही किया गई है super woodworks के द्वारा ये सभी जो काम इस woodworks के द्वार के द्वार के गई है और यहां पर आप जो seeds होती है वो यूज की गई है इसमें अभी पूरा complete काम हो चुक है और ओपर जो ये polythines लगी हूँ है अभी हटा remove कर दे जाती है क्योंकि one side panels के अंदर एक side आ दिया है उसके बाद यहां पर कराएंगे आपको walkthrough tv panels के लिए दो tv panels है वो किसे लगाए गया है and master bedroom के अंदर हमने यहां पर double door use की है double door आप देखें होंगे की outer जो door है वो रोसनी के लिए natural जो रोसनी चाहिए रूम के वो लिए है प्लस mosquito resistance and anti mosquito and आपके butterflies जो होती है जो मक्ही है एक तो double door बैस रहता है कि जो मक्ही होते हैं वो भी नहीं आती है प्लस मच्छर हो रहा है वो भी नहीं आते है और रोसनी नेच्रो रोसनी दीचे है अमरेक अंदर तो double door इसमें यूज ही है सभी में तो सभी एक लुक देता है यह आप विंडो है इसमें fix window भी यूज है and wooden window है वो भी यूज में लगाए हमने तो यह सभी knit polish के साथ में यूज है यह knit polish किया गया इसके अंदर और जो next है वो double net यूज ही है बीच में glass हमने इसमें यूज किया है एक looking को बैस करने के लिए and bottom and top के अंदर जो यह ठीक है तो जो net window है event net दूर रहने वाला है इसके अंदर हमने इसमें most glitter net यूज किया गया उसके बाद हम यहां पे देखेंगे tv panels के बारे में तो tv panels भी हमने यहां पर बहुत अच्छा किया है यह hydraulic panels होते हैं जो opening जो उसमें यूज की गई है सभी hydraulic यूज की गई है and rack के लिए भी batch यूज की गई है तो यह bottom में है सभी doors यूज की गई है और looking के लिए भी side में racks बनाई गई है अब यह tv panels का electrical का साभी काम हो चुका है तो सभी जो totally जो काम किया गया है super woodworks के द्वारा किया गया है उसके बाद हम यहां पर जैसे balcony के अंदर देखेंगे steel railing अभी बागी है और उसके बाद हम यहां पर देखेंगे panels के बारे में interior designing जो panels हैं वो भी wooden के इसमें लगाई गए है and bottom में यहां पर देख प ने कोर दोर के लिए इसमें hydraulic का है यहां पर बैस्ट इसमें सभी टोटली जो opening है जो jack है मैं hydraulic के सिर्फटम ही this उसमें टोटली वर पैनल्स हैं वो लगाए गए हैं इसके अंदर तो यहां पे सभी जो टॉटल रेक्स है वो लगाए गए है और चिमनी के लिए जब देख पा रहेंगा चिमनी के लिए हमने इसमें विंडो गो एक पैनल्स हैं ढखतिया गया है जो किछन का आपको वाक्तृू कराया है कि इसकी तॉ यहां क Jin के अंदर जो भी अलमारी है यह किया गया है और किछन के जो कॉंटर टौप पर है पत्थर लगाया गया है गरे नाइड का और जो कवाणचे यह जो नीचे है कामटर के जो क॥ी नीचे है वह भी हमने रैकिसमें यूजज की गई है तो सबस wore अच्छे है में किचन में आ जाती तो इसका खर्चा आता है इपरोक्सिमेट आपका 2-3 not रॉपए खर्चा आता है यूजर है यूज की गए यूजकी तक नेख़ रहे हूंगे बोटम में रेक लगाई गई है ज exclude एलके स्थेटम के लिए यूज़ की गया है सबी गुड्स रखने के लिए और और बिधिया देते हैं आपको यह वीडियो पैनल्स आपके समा नुवान रखने के लिए उसके बाद उसात Salji होती हैं वह समें जाली टाइप में रख सकते हैं या या जाली टाइप में बनाए ग जो विंडू होते हैं जो डॉर्स हैं यह इन पर पनी लगी हुई है भी सब को रिमूव कर जाएंगा तो बैस्ट रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा साथ में किचन काउंटर के टोप में जो रैक्स हैं वो भी अच्छे से समानवान रखने के लिए कुछ भी आप किचन के लिए और मैगनेट एंड हाइड्रोलिक का सिस्टम यूज किया गया है ओपनिंग के लिए जैसे कि जॉइंट के जो कब्स होते हैं वो सभी टोटल हाइड्रोलिक अब एक बार ओपन कर दोगे अटोमेटिक यह बंद हो जाते हैं अपका बाहर से मैं फुल व्यू करा देता हूं किचन का तो सामने हमने किचन में एक ही विंडो लगाई ओपनिंग के लिए बात ही सभी ग्लास फिक्स्ट इसमें यूज किया गया है अभी किचन का है यह पो स्टम एंड उसके बाद हम यहां पर दिखा देते आपको वाड़्डुन के अंगर वाड्रोग में क्या सिस्टम रहता यहां बें तो वाड्रोग में भी सभी नयाको नय तोटलिस में अच्छा मेटल का यूज किया गया एंड वूडन बॉर्ड का यूज किया गया इसके अंदर और सिस्टम आपको दिखा देते हैं अभी तो इसका जो खर्चा आता है एप्रोक्सिमेट पर स्क्वेर फिट के अकोडिंग आपका चार सो से पांसो पर स्क्वेर फिट में इसका खर्चा आ जाता है विद मैटल के लिए एंड टीवी पैनल्स यहां पे देख सकते हैं आप ट जोर के साथ में ही विंडो दी गई है और यह विंडो जो टोटली काम किया गया है में सूपर वूडवग्स ने किया है अब हम से कॉंटेक्ट कर सकते हैं कुछी भी विंडो और्स बनवाने के लिए जो नंबर है वो लिंक प्रिक्स के सेंग में आपको मिल जाएगा शोप क के ले अंदर अलग अलग जो बातरूम है वह जिसमें लगाई गई है अभी प्लम्बिंग फिटिंग अभी बागी है और टाइल के लिए हमने के लिए क्रेमिक स्टाइल एंड टाइल लगाई गया इसके अंदर और जो जोइंट होते हैं उसके उसमें पने पट्टी यूज की गई है तो यह टोटली हमने वुटन का दर्वाज अलग गया गया और फाइनली हम यहां पर देखेंगे वार्ड रोप के अंदर तो यह अलग लग जो वार्ड रोप है अलग बैडरूम में हमने यूज की गई है तो मास्टर जो बैडरूम है इसमें डोटल रेक्स आप देख सकते हैं बॉटम में टोप में ठीक है तो इस ते से बॉक्स बनाए जाए है आप यहां पर बॉक्स सकते हैं अगर आप अपना कोई डॉर या विंडो या बुडन के अंदर को अच्छे क्वालिटी में एंड की प्राइस में चाहते हैं तो आप हमसे कॉंटेक्स जरू झाल वाए झाल अबॉर या वबॉर या झाल चलुक्त áफ या ब वरघों बग्णोस सकते हैं प्राइस सकते हैं हैं यहां चाहते हैं जरूपाइस सकते हैं जरू झाब ao कर आख हैं फ्याम के लाए या दसास म्रेएस तेस बढ़ आसे हैं जरू हैं ग network